दोस्तों, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल को पूरी तरीके से बदल दिया गया है। जैसा कि अभी यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक नए डिजाइन में नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल को लॉन्च किया गया है, जिसके लिए यहाँ पर जो है सभी स्टूडेंट को अब एक नया काम भी करना होगा। सभी स्टूडेंट को अब नेशनल स्कॉलरशिप का लाभ लेने के लिए ओटीआर करनी होगी, जिसके लिए यहाँ पर आप देखेंगे तो सभी स्टूडेंट के मोबाइल नंबर पर इस प्रकार से एक मैसेज भी प्राप्त हो रहा है, जिसमें यहाँ पर जो है कुछ स्टूडेंट को ओटीआर नंबर दिया जा रहा है और कुछ स्टूडेंट को रेफरेंस नंबर दिया जा रहा है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि सभी स्टूडेंट को अब यहाँ पर ओटीआर की प्रक्रिया को पूरी करनी होगी। तो इस प्रकार से आपको भी एक मैसेज प्राप्त हुआ होगा, जिसमें बताया जा रहा है कि आप सभी विद्यार्थी को वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब समझिए कि ये ओटीआर क्या होता है। तो देखिए, ओटीआर का फुल फॉर्म होता है वन टाइम रजिस्ट्रेशन, यानी कि एक बार आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना होता है। अगर आप एक बार एनएसपी के पोर्टल पर ओटीआर कर लेंगे तो दोबारा कभी आपको एनएसपी के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर जो है सभी विद्यार्थियों को बस एक बार ओटीआर करनी है और जो ओटीआर करते समय आपको एक नंबर प्राप्त होगा, उसी नंबर के अनुसार यहाँ पर जो आप सभी बार लॉगिन करके अपने स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। भविष्य में आप कभी भी इस पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो आपको जो एक ओटीआर नंबर दिया जाएगा, उसी ओटीआर नंबर के माध्यम से आप कभी भी इस पोर्टल पर आकर के लॉगिन करेंगे और अपने स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। बार बार जो आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करने का झंझट था उसको खत्म कर दिया गया है। तो दोस्तों, उसके लिए आपको सबसे पहले तो एनएसपी के ऑफिशियल पोर्टल पर आना होगा, जिसके लिए आपको गूगल ओपन करना है और सर्च बार में सर्च करना है Online Helps डॉट इन। जैसे ही Online Helps डॉट इन लिख करके सर्च करेंगे, इस प्रकार से Online Helps डॉट इन के वेबसाइट का लिंक मिलेगा। तो अब आपको इस वाले लिंक पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप Online Helps डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे को स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप का एक कैटेगरी मिलेगा। इसी स्कॉलरशिप वाले कैटेगरी में आप देखेंगे तो NSP scholarship OTR registration 2024 का विकल्प मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करनी है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होगा, जहां पर आप देखेंगे तो सभी जानकारी को हम विस्तार पूर्वक हिंदी में बता दिए हैं, जिससे आप आसानी से पढ़ करके पूरी जानकारी को समझ सकते हैं। सभी जानकारी को यहाँ पर विस्तार पूर्वक बताई गई है। अब दोस्तों, सभी जानकारी को पढ़ने के बाद नीचे आना है। नीचे में आपको इम्पोर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलेगा और इसी इम्पोर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में आपको एक ऑप्शन मिलेगा direct link to OTR registration का। इसके सामने जो क्लिक here का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके आप ओटीआर कर सकते हैं। अगर आपका ओटीआर हो चुका है तो यहाँ पर आपको लॉगिन का विकल्प मिलता है। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। जिनका यहाँ पर OTR हो चुका है और OTR नंबर नहीं पता है, वे सभी स्टूडेंट यहाँ पर क्लिक करके अपना OTR नंबर को फॉरगेट कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसके लिए जो दिशा निर्देश जारी किया गया है उसमें क्या कुछ बताया गया है। तो दोस्तों जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि पोर्टल को छात्रों के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए खुला है, यानी कि OTR करने के लिए आप सभी विद्यार्थियों के लिए इस पोर्टल को ओपन किया गया है। OTR यहाँ पर सभी विद्यार्थी को करनी होगी। उसके बाद बताया गया है वन टाइम रजिस्ट्रेशन यानी कि OTR एक अद्वितीय संख्या है जो छात्र को आवंटित की जाती है और यह राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल पर संपूर्ण शैक्षणिक जीवन के लिए लागू होती है। जिस तरह से आप सभी को एक आधार नंबर दिया जाता है, उसी तरह से यहाँ पर आप सभी विद्यार्थी को एक OTR नंबर दिया जाएगा, जिसके मदद से आप स्कॉलरशिप के पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर जानकारी दिया गया है वित्तीय वर्ष 2024 से 25 से राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल पर छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने हेतु OTR आवश्यक है, यानी कि यहाँ पर अब वित्तीय वर्ष 2024 से 25 में स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो इससे पहले आपको OTR करना होगा। जब तक आप OTR नहीं करेंगे तब तक यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन करने का मौका नहीं दिया जाएगा। उसके बाद बताया गया आधार आधार नामांकन संख्या EDI का उपयोग करके OTR तैयार किया जा सकता है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपको OTR करने के लिए आधार संख्या की जरूरत पड़ेगी। आधार नंबर के माध्यम से आप सभी विद्यार्थी अपना OTR कर सकते हैं। उसके बाद बताया गया है जिन छात्रों ने 2023-24 में राष्ट्रीय छात्रवृत्ति पोर्टल पर आवेदन किया है उन्हें पोर्टल के माध्यम से OTR संदर्भ संख्या यानी कि रेफरेंस नंबर आवंटित की जाएगी और SMS के माध्यम से सूचित किया जाएगा कि अधिक जानकारी के लिए कृपया यहाँ क्लिक करें। यानी कि दोस्तों जो भी स्टूडेंट इससे पहले वित्तीय वर्ष 2023 से 24 में अपना रजिस्ट्रेशन किए थे उन सभी विद्यार्थी का यहाँ पर जो है OTR हो चुका है। जो भी फेस ऑथेंटिकेशन किए होंगे उन सभी विद्यार्थियों के मोबाइल नंबर पर एक रेफरेंस नंबर भेजा जा रहा है, जिस रेफरेंस नंबर के माध्यम से आप सभी विद्यार्थी को अपना OTR नंबर प्राप्त करनी है। उसके बाद बताया गया है NSP OTR app जल्द ही लॉन्च किया जाएगा और गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध होगा, यानी कि यहाँ पर आप सभी विद्यार्थी को OTR करने के लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च किया जाएगा जिसका नाम है NSP OTR। इस ऐप के मदद से आप सभी विद्यार्थी अपना OTR कर पाएंगे और ये जो एप्लीकेशन है वो गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध होगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए छात्रवृत्ति आवेदन पत्र जल्द ही खुलेगा, यानी कि बहुत ही जल्द यहाँ पर स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी शुरू की जाएगी। हो सकता है कि यहाँ पर आवेदन की जो प्रक्रिया है वो एक से दो महीने के अंदर ही आप सभी विद्यार्थियों के लिए शुरू कर दिया जाएगा, जिसके बाद आप सभी विद्यार्थी इस पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन करके इसका लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सभी विद्यार्थी को दो तरीके से OTR करना है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो भी विद्यार्थी इससे पिछले सत्र यानी कि 2023-24 वित्तीय वर्ष में ऑनलाइन आवेदन किए थे, जिनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, उनको रेफरेंस नंबर दिया जा रहा है। तो जिन भी विद्यार्थी को रेफरेंस नंबर दिया जा रहा है, वे सभी विद्यार्थी किस प्रकार से अपना ओटीआर की प्रक्रिया को पूरी करेंगे। तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है कि सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से आधार फेस आदि एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। उसके बाद आपको एक और एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम NSP OTR रखा गया है। और इस दोनों एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद जब NSP OTR वाले एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन होगा, जहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा e KYC with face authentication का। आपको इस वाले विकल्प पे क्लिक करना है, जिसके बाद इस प्रकार का पेज ओपन होगा, जहां पर आपको सबसे पहले अपना रेफरेंस नंबर इंटर करना है। सेंड ओटीपी वाले विकल्प पे क्लिक करना है। अगर आपको रेफरेंस नंबर नहीं मालूम है तो यहाँ से अपने रेफरेंस नंबर को फॉरगेट भी कर सकते हैं। वैसे सभी विद्यार्थी के मोबाइल नंबर पर रेफरेंस नंबर प्राप्त हो रही है मैसेज के माध्यम से, तो वही रेफरेंस नंबर यहाँ पर इंटर कीजिएगा। सेंड ओटीपी वाले विकल्प पे क्लिक कीजिएगा। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो कैप्चा कोड मिलेगा उस कैप्चा कोड को इस वाले बॉक्स में इंटर कीजिएगा। नेक्स्ट वाले विकल्प पे क्लिक कीजिएगा, जिसके बाद इस प्रकार से आपका कुछ पर्सनल डिटेल्स शो करेगा। जैसा कि अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, date of birth, gender, Aadhaar number के लास्ट का 4 डिजिट, आधार होल्डर का नाम और यहाँ पर ई केवाईसी फेस ऑथेंटिकेशन में नोट वेरीफाइड शो करेगा। तो अब यहाँ पर आपको इसे वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के लिए प्रोसीड फॉर फेस ऑथेंटिकेशन का विकल्प मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करनी है। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन सफलतापूर्वक कंप्लीट हो जाएगा और आपको इस प्रकार से एक ओटीआर नंबर मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आपको एक 14 डिजिट का ओटीआर नंबर मिल जाएगा, जिसे स्क्रीनशॉट लेकर के आपको सुरक्षित रख लेना है या कहीं पर भी नोट करके सुरक्षित रख लेना है, क्योंकि भविष्य में आप जब भी एनएसपी के पोर्टल पर किसी भी प्रकार के स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे, वहां पर आपसे यही ओटीआर नंबर मांगा जाएगा और इसी ओटीआर नंबर के मदद से आप सभी विद्यार्थी स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों ये तो प्रोसेस हो गया जो भी विद्यार्थी इससे पिछले सत्र यानी कि 2023 से 24 वित्तीय वर्ष में ऑनलाइन आवेदन किए थे, जिनका रेफरेंस नंबर मिला हुआ है उनके लिए। लेकिन जो भी स्टूडेंट अभी बिल्कुल नए हैं, जिनका अभी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, उनको कैसे रजिस्ट्रेशन करनी है, किस प्रकार से उनको ओटीआर करनी है, उसका जानकारी पहले आप आपको बता देते हैं। तो देखिए, जो भी स्टूडेंट अभी बिल्कुल नया है, कभी भी एनएसपी के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं किए थे, उन सभी विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर हम एक लिंक उपलब्ध करा दिए हैं, direct link to OTR registration का। उसके सामने क्लिक here का विकल्प मिलता है, आपको इसी क्लिक here वाले विकल्प पे क्लिक करनी है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का पेज ओपन होगा, जहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू यूजर के सामने में रजिस्ट्रेशन योर सेल्फ का, आपको इस वाले विकल्प पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार का पेज ओपन होगा, जहां पर आपको गाइडलाइन को अच्छे से पढ़ लेना है। नीचे बॉक्स मिलेगा, इसमें आपको टिक कर देनी है।
उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले विकल्प पे क्लिक करनी है। जैसे ही नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का पेज ओपन होगा, जहाँ पर आपको अपना एक मोबाइल नंबर इंटर करना है। जो भी आधार से आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा वही मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर कीजिएगा। उसके बाद गेट ओटीपी वाले विकल्प पे क्लिक कीजिएगा। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिया गया है सेम इसी कैप्चा कोड को इस वाले बॉक्स में इंटर कीजिएगा। उसके बाद वेरीफाई वाले विकल्प पे क्लिक कीजिएगा। अब जैसे ही वेरीफाई वाले विकल्प पे क्लिक करेंगे इस प्रकार का पेज ओपन होगा, जहां पर आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है। गेट ओटीपी वाले विकल्प पे क्लिक करना है। आपके आधार से जो भी मोबाइल नंबर जुड़ा होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिया गया है सेम इसी कैप्चा कोड को इस वाले बॉक्स में इंटर करना है। वेरीफाई वाले विकल्प पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर सारा डिटेल्स डाल करके वेरीफाई वाले विकल्प पे क्लिक करेंगे यहाँ पर थोड़ा लोडिंग लेगा, जिसके बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा, जहां पर आपका कुछ पर्सनल डिटेल्स इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। तो अब यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर मदर्स नेम इंटर करना है, फादर्स नेम इंटर करना है, ईमेल आईडी है तो यहाँ पर ईमेल आईडी इंटर कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चा कोड मिलेगा, उस कैप्चा कोड को यहाँ पर इंटर कीजिएगा। सभी डिटेल्स को फिलअप करने के बाद यहाँ पर देखेंगे तो इस प्रकार से बताएगा एनपीसीआई मैनेजर स्टेटस में यहाँ पर आपका बैंक ऑलरेडी सीड है, तो यहाँ पर बता रहा है account is seeded with Aadhaar on NPCI mapper, यानी कि आपका बैंक सीडेड है, आपको यहाँ पर सीड नहीं करवानी होगी। जिन भी स्टूडेंट का बैंक आधार कार्ड के साथ सीड नहीं रहता है उन सभी विद्यार्थी को सबसे पहले अपने बैंक को आधार कार्ड के साथ सीड करवानी होती है। उसके बाद यहाँ पर फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करनी होगी। अब दोस्तों जैसे ही आप फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन सफलतापूर्वक कंप्लीट हो जाएगा और इस प्रकार से आपको एक ओटीआर नंबर दिया जाएगा, जिसे आपको यहाँ पर सुरक्षित रख लेनी है। अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो सिर्फ आपको रेफरेंस नंबर मिला होगा, यहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर के माध्यम से ओटीआर नंबर प्राप्त करनी है। तो किस प्रकार से आपको ओटीआर नंबर प्राप्त करनी है जिसके बारे में पहले हम आपको जानकारी बताए हैं, तो सेम उसी प्रकार से सभी स्टेप्स को फॉलो करके आप बड़े ही आसानी से यहाँ पर अपने ओटीआर नंबर को प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर जो है सभी विद्यार्थी को सबसे पहले इस पोर्टल पर आ करके वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा। अभी जो है ओटीआर की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है, सभी विद्यार्थी आसानी से इस पोर्टल के माध्यम से ओटीआर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको ओटीआर से संबंधित संपूर्ण जानकारी को विस्तार पूर्वक बताए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। साथ ही आपको जो ओटीआर नंबर मिला है उसको सुरक्षित रख लीजिएगा, क्योंकि भविष्य में आप कभी भी स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो आपको ओटीआर नंबर के माध्यम से ही ऑनलाइन आवेदन करना होगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।